हेलो स्टूडेंट्स, तो हम लेके आए हैं आज आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज और आज हम डील करेंगे इसमें B.Sc.1st year का Botany का फर्स्ट पेपर यानी डाइवर्सिटी ऑफ वायरस, bacteria और फंजाई के बारे में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कुल 20 क्वेश्चन पेपर दिए जा रहे हैं जो आपके लिए एकदम इंपॉर्टेंट रहेंगे, वो चाहे सेमेस्टर एग्जामिनेशन हो चाहे आपके एनुअल एग्जामिनेशन हो, दोनों एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही बेस्ट है। यूपी के साथ साथ जितने भी आपकी यूनिवर्सिटी हैं, ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी में ये जो सिलेबस आपका B.Sc.1st year के लिए लगाया जाता है डाइवर्सिटी ऑफ वायरसेस, bacteria और फंजाई के बारे में, उनमें सबके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज आएगा। खासकर हम बात करेंगे यहाँ पे यूपी के सारे यूपी स्टेट यूनिवर्सिटी की। तो चलिए देखते हैं कुछ क्वेश्चन पेपर के इस अंदर क्या मिलता है हमको स्पेशली देखने के लिए। तो चलिए आइए सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के पास। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारे पास यहाँ पे आ गया है, तो देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि जीवाणुओं की कोशिका संरचना का वर्णन कीजिए तथा कृषि में जीवाणुओं के आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 10 मार्क्स का आता है, ठीक। तो 10 नंबर के लिए आप इसको मैक्सिमम 500 वर्ड से ऊपर लिखिएगा। वैसे बोलता है कि मैक्सिमम 500, बट आप सही तरीके से इसको दिखाएंगे तो 500 के जगह 600 वर्ड हो सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बैक्टीरियोफेज की संरचना और इसके रिप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन विधि का वर्णन कीजिए। यानी बैक्टीरियोफेज क्या है, इसका रिप्लिकेशन कैसे होता है, आप सही तरीके से इसको दिखा दीजिएगा। मेरे चैनल पे आपके प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर लीजिएगा, वहां पे इसका क्लास पड़ा हुआ है। मैंने काफ़ी खूबसूरती से इसको आपके लिए डिजाइन करके बताया था और आप एक बार देखेंगे तो आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तो कि-, तीसरा क्वेश्चन हमारे पास बोलता है क्या है, पक्सिनिया। तो देखो ये, आ, जो तीसरा है वो आगे से लिया गया है, ये बैक्टीरियोफेज के बाद वाली यूनिट है। इसमें पक्सिनिया ग्रैमिनिस के संपूर्ण जीवन चक्र यानी जो पक्सिनिया है, पक्सिनिया ग्रैमिनिस के हमको दिखाना क्या है, इसका होल life cycle दिखानी है कि इसके life cycle में से कौन-कौन से फेज आते हैं। मैं जल्द इस वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दूंगा, आप सही से देख लीजिएगा। ये लगभग दिसंबर के फर्स्ट वीक में अपलोड हो जाएगा। तो चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, जीवाणुओं के जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन विधि सिद्धांत का वर्णन कीजिए। तो हमको यहाँ पे जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के प्रिंसिपल देखने हैं कि कैसे स्पेशली जो हमारे, अ, क्या होते हैं, जीवाणु होते हैं यानी bacteria होता है, bacteria में रिप्लिकेशन कैसे होता है, रिकॉम्बिनेशन कैसे हो-, होता है, सबके बारे में देखना है। तो ये भी 10 नंबर का रहेगा, आप इसको सही तरीके से कर सकते हैं। आगे चलते हैं मोजेक वायरस। देखो ये तंबाकू का मोजेक वायरस है, इसके रिप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन की विधि का वर्णन करना है। मैं अपने चैनल पे इसको वीडियो अपलोड कर दिया है, आप जाके प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं अगले, अ, अगले क्वेश्चन की तरफ, तो यहाँ पे बात कर रहा है Albugo की, तो Albugo के जीवन चक्र का विस्तार से वर्णन करना। मैं काफी कुछ तरीके से स्पेशली इसको डिजाइन करके अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप जाके वहां से क्वेश्चन इसको देख सकते हैं। ठीक, तो ये छठा भी आपका दस नंबर का है। आ, चलते हैं सातवें के पास, पक्सीनिया और पाइथियम में से किसी एक का लाइफ साइकिल बताना है। खासकर इस पेपर में लाइफ साइकिल ज़्यादा आता है Botany के पेपर में, तो आप सही तरीके से इसको देख लीजिएगा कि लाइफ साइकिल मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस के लिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, तो क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, कह रहा है कि जीवाणुओं के पोषण स्तर पर वर्णन कीजिए, यानी ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक जो हमारे स्पेशली bacteria होते हैं उनमें कैसे nutrition पावर होते हैं उनको आपको दिखाना है। पांच नंबर का एक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट्स है, कई बार आया है। मैं स्पेशली ये सारे यूनिवर्सिटी के अनसॉल्व को चेक करने के बाद ही क्वेश्चन पेपर डिजाइन किया हूँ, काफ़ी टाइम लग गया इसमें, तो आप इसको सही तरीके से देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। वैसे मैं nutrition के बारे में बताया भी हूँ। आगे बात करते हैं स्टूडेंट यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ नाइन है, तो नाइन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि कवकों यानी जो हमारे स्पेशली फंजाई होते हैं, फंजाई की आर्थिक महत्व पर एक निबंध लिखना है, एक ऐसे लिखना है फंगस के स्पेशल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बेसिस पे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा। मैं कई फंगस का अलग अलग इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बताया हूं, आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा अपने प्लेलिस्ट को। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ, तो क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है, कह रहा है कि स्पेशली यहाँ पे वायरस के बारे में बात कर रहा है कि बीजाणुओं की विशेष लक्षण क्या होते हैं, जो वायरस होते हैं उसके स्पेशल कैरेक्टर क्या होते हैं और इनके संचार के माध्यम का वर्णन कीजिए। मैं इस वीडियो को अपलोड कर दिया हूं, जाके आप देख सकते हैं। मैंने वायरस को काफ़ी उनके लिविंग और नॉन लिविंग कंडीशन को काफ़ी अच्छे से डील कराया था, आप अपने प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है कि जीवाणुओं में जनन के तरीके का वर्णन कीजिए, यानी bacteria में स्पेशल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, आपको उसकी स्पेशल हर एक फीचर्स को दिखाना है। दस नंबर में ये क्वेश्चन आपके लिए बनता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, कह रहा है कि कवक और जो जीवाणु होते हैं, फंगस और bacteria होते हैं, फंगस और bacteria द्वारा पौधों में उत्पन्न होने वाली बीमारियों के विभिन्न प्रकार के समान लक्षणों का विस्तार से वर्णन कीजिए। जो सेम और कैरेक्टर है दोनों के, उनको आपको दिखाना है काफ़ी अच्छे से। दस नंबर का क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई यूनिवर्सिटी के अनसॉल्व पेपर में था, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको उठा लिया हूँ। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, कह रहा है कि कवक के थैलस यानी जो हमारा फंगस का थैलस होता है, थैलस स्ट्रक्चर्स रिप्रोडक्शन की विधि का वर्णन करना है और कवक के आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालना है। यानी हमने आर्थिक महत्व ऊपर भी था, यहाँ भी आता है शॉर्ट में, तो आप दोनों को दिखा सकते हैं। पाँच पाँच नंबर का ये आता है। ठीक, ये तो कवक का थैलस एक होगा, ढाई नंबर का है और रिप्रोडक्शन ढाई नंबर का है और उसके बाद पाँच नंबर का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस आता है। मतलब ये दस नंबर का क्वेश्चन आता है जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप अपने प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर चौदह दिख रहा है। यहाँ पे फ्यूसेरियम की बात कर रहा है, तो फ्यूसेरियम के जीवन चक्र की बात करना है, लाइफ साइकिल की बात करना है, लाइफ हिस्टोरी की बात करना है, तो आप इसको चेकआउट कर लीजिएगा, मैं जल्दी वीडियो अपलोड कर दूंगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की, तो यहाँ पे से किन्हीं किन्हीं दो में से क्या करना है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। मतलब यहाँ पे तीन तीन के पेयर दिए जाएंगे जिनमें से आपको दो करना होगा, एक छोड़ देना होगा। कभी गलती से ऐसा मत करिएगा, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं तीनों कर देते हैं, वहां पे उनको भुगतना पड़ता है अंजाम को। तो आप क्या करिएगा, दो बोल रहा है दो ही करिएगा। यहाँ पे यहाँ पे माइको क्या है, एस्कोमाइकोटिना जो होता है इसके बारे में बताना है, माइकोप्लाज्मा के बारे में बताना है और जीवाणुओं के फैजिला की भूमिका बताना है कि स्पेशल जो हमारे bacteria होता है उसमें फैजिला कैसे डिजाइन होता है और क्या भूमिका कार्य करता है इसके बारे में। तो आप तीनों में से कोई दो को आप छाट कर चेकआउट करके लिख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं सोलह की तरफ, तो सोलह में क्या कह रहा है, ये भी सेम है वैसे ही, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पे संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, शॉर्ट नोट्स लिखना है। तो चलिए आइए नाइट्रोजन चाहे चक्र के बारे में बात करना है कि नाइट्रोजन चक्र में हम देखेंगे कि जो हमारे साइनोबैक्टीरिया होते थे और उसके बाद कुछ स्पेशली नाइट्रोबियम और बैक्टीरियल होते हैं वो कैसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, इनके बारे में देखना है। आगे बात करेंगे यहाँ पे कंट्री क्या बोल रहा है, कंट्रीब्यूशन की बात कर रहा है ऑफ लुइस पास्चर, यानी लुइस पास्चर का योगदान की बात करना है। तो मैं वैसे ही लुइस पास्चर का एक शॉर्ट नोट्स अपलोड कर दूंगा, आप देख लीजिएगा, आपको खोजने में दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो प्यूरिफिकेशन ऑफ प्लांट वायरस की बात कर रहा है कि प्यूरिफिकेशन ऑफ प्लांट वायरस में हम ये देखेंगे कि पादप विषाणु जो विषाणु होते हैं उनका शुद्धिकरण यानी प्यूरिफिकेशन कैसे किया जाता है। वही अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्रह आ जाएगा। बोल रहा है कि नहीं निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। कम से कम आपको दो या तीन संक्षिप्त टिप्पणी हर साल आता है, तो आप इसको सही तरीके से देख लीजिएगा। यहाँ पे एगेरिकस की बात कर रहा है, मशरूम की बात करेगा, प्लाज्मिड और सूक्ष्म जीव विज्ञान में स्टेरिलाइजेशन जो तकनीक है उसका क्या इंपॉर्टेंट रहा है इसके बारे में बताना है। तो ये भी आपके कुल पाँच नंबर के होंगे, ढाई ढाई नंबर का दो आता है जिसमें तीन दिया जाएगा, दो आपको करना होगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के बीच अंतर लिखना। देखो तीन यहाँ पे दिए जाएंगे और उनमें से दो के बीच आपको डिफरेंट बिटवीन बताना है। तो चलिए आइए देखते हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के क्लास नाइन से पढ़ रहे हो, नाइन्थ में पढ़े थे, इलेवेंथ में पढ़े थे, B.Sc.1st year में पढ़े हो, तीन बार पढ़े हो, इसको काफी खूबसूरती से आप दिखा सकते हो। आगे बात करेंगे वायरस और bacteria के अंतर्गत, दोनों को आप डिटेल में बता दीजिएगा, ये आता है फाइव मार्क्स का। आगे बात करेंगे ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं इसको जल्द ही आपको अपलोड कर दूंगा, आप देख सकते हैं। वैसे आपको आप पढ़ चुके होंगे, एक बार सही से रिकी और रिकमेंड कर रहा हूं, आप इसको रिपीट कर लीजिएगा। आगे बात कर रहा करेंगे हम तो उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ, तो कवकों का विस्तार यानी जो फंगस होते हैं उनका डिटेल वर्गीकरण करना है, क्लासिफिकेशन करना है। वैसे मैं फंगस का क्लासिफिकेशन पढ़ा दिया हूं, आप जाके देख लीजिएगा, काफ़ी लंबा है, उसमें से जो चेक पॉइंट्स होंगे, जो इंपॉर्टेंट्स होंगे उनको कर लीजिएगा, ठीक। तो वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं बड़ा सा क्वेश्चन दे दिया हूं, अपने प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा। वही क्वेश्चन नंबर 20 के पास चलते हैं, लास्ट है, तो अल्प टिप्पणियां लिख रही है, मतलब शॉर्ट नोट्स लिख रहे हैं। देखो कौन कौन है यहाँ पे। क्लासिफिकेशन ऑफ वायरस की बात करना है, वायरस का वर्गीकरण करना है, ये आपका ढाई नंबर का आएगा, छोटा सा, आप कितना जानते हो इसके बारे में बता देना। उसके बाद बैक्टीरियल जीनोम की बात करना है, ये भी ढाई नंबर का है। और कैस यहाँ पे कैप्सिड की बात कर रहा है, कैप्सिड कहाँ था, स्पेशल हमने देखा था कब, जब हम बैक्टीरियोफेज को पढ़ रहे थे तब वहाँ पे हमको कैप्सिड देखने के लिए मिल गया था। तो मिलते हैं अपने क्लास वाले स्पेशली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।